नमस्कार, मैं हूं काव्या कौशिक और आप देख रहे हैं Bihar InShots. इस वक्त की बड़ी खबर जातीय जनगणना से जुड़ी हुई है। जी हां, आपको बता दें कि जातीय जनगणना में कल ही फैसला आया था। इस पे दो दिन की सुनवाई और बहस के बाद जो है जातीय जनगणना पे तत्काल रोक लगा दी गई थी। जस्टिस विनोद चंद्रन के बेंच ने इस पे आदेश दिया था रोक लगाने को लेकर, जिसके बाद अब जो है बिहार सरकार हाईकोर्ट में Petition दायर कर दिया है। जो स्टे लगा है इसको लेकर Petition दायर कर दिया गया है बिहार सरकार की ओर से। वहीं आपको बता दें कि कोर्ट से यह निवेदन किया गया है कि इस मामले में जल्द से जल्द सुनवाई की जाए। यह Petition मुख्य न्यायाधीश के बेंच में दायर किया गया है। बता दें कि पटना हाईकोर्ट में दायर इस याचिका में कहा गया है कि जातीय गणना कराने का अधिकार सिर्फ केंद्र सरकार के पास है, राज्य सरकार के पास नहीं है। इसी को लेकर जातीय गणना पे जो है कल हाईकोर्ट ने रोक लगा दिया था, तत्काल रोक लगाया था, जिसके बाद अब सरकार की ओर से इस स्टे पर जो है Petition फाइल कर दिया गया है, दायर कर दिया गया है। मुख्य न्यायाधीश के बेंच में इस Petition को दायर किया गया है। ऐसे में आपको बता दें कि सरकार की तरफ से ये कहा जा रहा है कि इससे सिर्फ आर्थिक गणना हो रहा है, इससे जाति गणना नहीं किया जा रहा है। लेकिन वहीं आपको बता दें कि इस पे राजनीति भी खूब हो रही है। कोर्ट के तरफ से यह भी कहा गया है कि इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए कोई कानून नहीं बनाया गया है। इसके अलावा माननीय न्यायालय की यह भी राय है कि हासिल करने के लिए मांगे गए किसी भी उद्देश्य को इसमें शामिल नहीं किया गया। यह याचिका सामान्य प्रशासन के उप सचिव रजनीश कुमार ने एफिडेविट दायर किया है। मालूम हो कि बिहार में दो चरणों में जातीय गणना कराई जा रही है। पहले चरणों में मकानों की गिनती की गई थी, तो वहीं दूसरे चरण में जाति का गणना होना था। दूसरा चरण भी चल रहा है। ऐसे में अब कल जो है हाईकोर्ट ने इस पे स्टे लगा दिया, तत्काल रोक लगा दी है, जिसके बाद से अब जो है खबर निकल के आ रही है कि बिहार सरकार इस स्टे को हटाने के लिए हाईकोर्ट में Petition दायर कर दिया है, याचिका दायर कर दी गई है, सुनवाई के लिए याचिका दायर कर दी गई है कि जल्द से जल्द इस स्टे को हटाया जाए और जातीय जनगणना का आगे का जो काम है वो पूरा हो सके। ऐसे में आपको बता दें कि ये इस वक्त की बड़ी खबर है। अब हाईकोर्ट ने गणना पर रोक लगा दी है, जिसके बाद तीन जुलाई को सुनवाई के लिए तिथि निर्धारित की गई है। ऐसे में आपको बता दें कि बिहार सरकार अपने खर्चे पे पाँच सौ करोड़ रुपए के खर्चे पे जो है बिहार में जनगणना हो रही थी, जातीय जनगणना हो रही थी और अब इस पर जो है कल हाईकोर्ट ने रोक लगा दिया, स्टे लगा दिया, जिसके बाद बिहार सरकार की ओर से मुख्य न्यायाधीश के बेंच में Petition अब दायर कर दिया गया है कि इस पे अगली सुनवाई की जाए और आगे की काम किया जाए, जल्द से जल्द इस पे सुनवाई किया जाए। बिहार सरकार की ओर से Petition दायर हो गया है। तो फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।